फ्रेंड्स, तो आज का केक जो था वो बनाने में बहुत मशक्क़त हुई। छोटी-छोटी इतने एलिमेंट्स बनाने थे ना कि जितना वक्त मुझे केक बनाने में नहीं लगा उतना उसकी सजावट के सामान में लग गया। तो फ्रेंड्स, मुझे केक जो बनाना था वो डबल डेकर था। तो सबसे पहले मैंने क्या किया कि दो पाउंड वाले में दो पाउंड का इंग्रेडिएंट डाल दिया और आधा पाउंड वाले में डाला, क्योंकि एक मतलब आप दो पाउंड और एक पाउंड में नहीं बना सकते, वो अच्छा नहीं लुक आता है। तो ये दो पाउंड वाला पहले मैं रख देती हूँ, मीन्स कि वन के जी वाला और फ्रिज में रख दिया क्रम कोट करके। और अब मैं आधा पाउंड वाला मीन्स कि ढाई सौ ग्राम वाला बना रही हूँ, क्योंकि इसमें तो आपको अभी Whipped क्रीम भी जाएगा, तो सब मतलब हम लोग वेट करके ऐसे ही बनाते हैं। तो यहाँ अब इसे भी मैं क्रम कोट करके फ्रिज में रख दूँगी। और आपको कोई भी क्वेश्चन पूछना हो तो आप comment box में ज़रूर पूछ सकते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, आप ये सोच रहे होंगे कि मैंने पूरी प्रोसेस को नहीं दिखाया है, क्योंकि मैं हर बार जब केक का आइसिंग दिखाती हूँ तो पूरा प्रोसेस दिखाती हूँ। तो यदि आप मेरे चैनल पे पहली बार हैं तो आप मेरे प्रीवियस वीडियो को भी देख सकते हैं, उसमें मैंने पूरा प्रोसेस दिखाया है। मैंने पूरा नहीं दिखाया क्योंकि जो वीडियो होती काफ़ी लंबी हो जाती, और आपको तो हर वीडियो में मैं बताती हूँ कोई केक को कैसे आइसिंग करें। अब ये Chocolate को मेल्ट करके रखा, उसे एक डब्बे में मैंने डाल दिया है। और यहाँ देखिए फ्रेंड्स, इसे बस टैप करना और पंखे के नीचे दस मिनट तक इसे या तब तक इसे सूखने देना है जब तक कि उंगलियों में ना चिपके। अब यहाँ पे मैंने लिया फॉन्डेंट, क्योंकि जैसा मैंने आपको बोला था ना कि केक में इतने छोटे-छोटे एलिमेंट थे कि मेरे पसीने छूट गए। और ये नोज़ल का ये वाला साइड लिया है, ये नोज़ल जो मैं हमेशा आपको आइसिंग के लिए यूज़ करती हूँ ना केक को, उसी के लिए पाइपिंग बैग में यूज़ करते हो। तो दो मैंने बटन की तरह आपको दिख रहा है ना, छोटे-छोटे बटन मैंने काट लिए, क्योंकि केक का जो मैं बना रही थी केक का, उसमें इतने छोटे-छोटे सजावट के थे। और ये मैंने लिया अपने बेटे के वाटर बॉटल का ढक्कन और उससे मैंने ये शेप दिया। बस इसको कट कर लेना है और साइड में मैं इसे एडिबल स्केच, जो कि एडिबल आता है फ्रेंड्स, तो वो मैं रखती हूँ, वो फॉन्डेंट पे नेम वगैरह लिखने के लिए आता है। एक सौ बीस रुपये तक आ जाते हैं अब। और ऐसे वो लॉन्ग लास्टिंग उसका बहुत अच्छा होता है। तो इसमें मोटा भी हो सकता है और पतला भी होता है, दोनों साइड में उसका ऑप्शन होता है। तो बस इसे मुझे आउटलाइन कर लेना है कि ताकि वो ब्लैक दिखे। तो इस तरह से मैंने आउटलाइन किया। बहुत सारे चैलेंजेस इस केक में आए मुझे, केक टूट भी गया, परेशान सी हो गई मैं एकदम, कैसे करूं। अब दूसरा चीज़ था कि कस्टमर ने डिज़ाइन कुछ और दिया था और मैंने बना कुछ और दिया। दूंगी मैं आपको वो भी फ़ोटो दूंगी जिसमें आप कंपेयर करके बना बताना कि कैसा बना। और यहाँ फिर मैंने फॉन्डेंट लिया, क्योंकि दो एलिमेंट तो अभी मैंने रेडी किए और वाइट फॉन्डेंट में मैंने रेड कलर मिक्स किया है, जेल कलर, और ये रेड हो गया। अब इसे भी मैंने उसे ही बेल लेना है और बेल के मैं जुगाड़ से ज़्यादा कुछ सजाती हूँ फ्रेंड्स, तो बस बेलन है घर का ही, देख रहे हो कि जो रोटी <laughs> बेलती हूँ उसी को मैं यूज़ करती हूँ। दूसरा, अब मैं नोज़ल का बैक साइड लूँगी। जो शेप मुझे चाहिए, ये चाहिए, देखिए मैं दिखाती हूँ इस शेप में। तो दो ये भी मैंने निकाल लिया। अब इसे भी मैं एक कटोरी में रखते जा रही हूँ और इसे मैं रूम टेम्परेचर पे ही रखूँगी। और ये जो मैंने बेल लिया है, इससे मैं एक और उसका आइटम बना रही हूँ जो एलिमेंट है, वो भी मुझे बना लेना है। तो नीचे से नुकीला वी शेप में देना है और ऊपर से भी मैं आपको दिखा दूँगी कि ऊपर से कौन सा शेप देना है। तो इस तरह से मैं उसे कट भी कर रही हूँ, तो आपको दिख रहा है कि भी मैं बना दी और उसे मैं ऊपर से भी कट करूँगी। तो जैसे मैंने आपको पहले भी बोला कि केक में इतने छोटे-छोटे एलिमेंट थे, लेकिन केक जब बना था ना तो बहुत ही खूबसूरत बना था। मुझे विश्वास नहीं हो रहा था कि जो कस्टमर ने मुझे भेजा था उसको मैं, और यहाँ देखिए मैं बनाते बनाते मुझे याद आया कि अरे Chocolate तो मेरे ये में चिपक, उंगलियों में चिपक नहीं रहा है, चेक कर लेती हूँ, तो चिपका नहीं, तो बीच से मैंने डिवाइड कर दिया Chocolate को। और अब मैं इसमें से दो इस तरह से साइज़ जो है कट कर लूँगी। तो जैसा दिख रहा है ना आपको कि मैं कैसे कट कर रही हूँ, जैसे लग रहा है कि ये पंखुड़ी है, फूल का पंखुड़ी, तो वैसे ही दो पीसेस आपको कट कर लेने हैं। तो मैं, और मैं ऐसा इसलिए मैंने कहा कि इसे पंखे के नीचे रखिए, और यदि गर्मी ज़्यादा हो तो ना इस डब्बे को बंद करके आप थोड़ी देर के लिए एसी रूम में, और नहीं तो फ्रीज़ में बस तीस सेकंड के लिए रखिए, ये सेट हो जाता है। लेकिन इतना सेट नहीं करना है, बस इतना ही कि गीला रहे कि इसे हम आसानी से कट कर सके, बस उंगलियों में ना चिपके। अब इसे मैंने फ्रिज में दिया है, ताकि मैंने रख दिया है फ्रिज में। और अब मैं टंग पे फिर से काम करती हूँ। तो इसे मैंने नीचे से तो वी शेप में कट कर लिया और ऊपर से मुझे इस तरह से इसे कट कर लेना है। तो ये भी मेरा एक एलिमेंट रेडी हो गया। अभी केक जो है वो मेरा क्रम कोट होके फ्रिज में रेस्ट कर रहा है और इसी बीच में मैंने ये सारे एलिमेंट को रेडी किया और मैं एक कटोरी में उसे हर सभी चीज़ों को रखते जा रही हूँ। ये मैंने नाक बना दिया छोटा सा, बस आपको ट्रायंगल की तरह बनाना था तो वो मैंने नहीं दिखाया आप लोगों को। फिर बड़ा वाला नोज़ल लिया है और उसका बैक साइड मैं यूज़ करूँगी और उससे मैं एक एलिमेंट और बनाऊंगी। तो मैंने आपको पहले भी बोला था कि बहुत छोटे-छोटे एलिमेंट थे। तो फ्रेंड्स, आप यदि मेरे चैनल में पहली बार है तो इस तरह के क्रिएटिव केक आइसिंग के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस कर दीजिए। फ्रेंड्स, टारगेट से थोड़ी दूर हूँ और एक्चुअली मेरे घर में कुछ मेडिकल इश्यू हो गए थे, इसलिए नहीं कंटिन्यू कर पा रही थी। और सो अब वन ईयर कंप्लीट होने वाला है, तो प्लीज़ सपोर्ट मी ताकि मैं वॉच our मेरा कंप्लीट हो गया। यहाँ मैंने इसे भी फ्रिज से निकाला और Chocolate बिल्कुल अच्छे से सेट है और कितनी अच्छी तरह से निकल जा रहा है, बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं होती। Chocolate के साथ काम करना ना फ्रेंड्स थोड़ा सा आपको ट्रिकी होगा। ट्रिक डायरेक्ट फ्रीज में रखेंगे ना तो आप कोई भी जो आर्ट बनाएंगे तो यदि थोड़ी देर के लिए उसे आप बाहर रखेंगे ना तो मेल्ट होने लगता है। तो ये रहा आज का टिप्स।
Chocolate को कभी भी डायरेक्ट फ्रिज में ना रखें, यदि आर्ट बना रहे हैं तो उसे पहले पंखे के नीचे सेट होने दें, then आप फ्रिज में रखें और पंखे के नीचे तब तक सेट होने दें जब तक वो उंगलियों में ना चिपके। और ये रहा येलो फॉन्डेंट को भी मैंने एक शेप में कट किया, देख रहे हैं ना फ्रेंड्स, बस पतला पतला मैंने इसे पतला बनाया था। तो येलो फॉन्डेंट भी मैंने बस, अ, वाइट फॉन्डेंट में येलो कलर मिक्स करके बनाया। बस आपको अपने घर में वाइट फॉन्डेंट और ब्लैक फॉन्डेंट रखना है और फॉन्डेंट का टोटल वर्क आप कर सकते हैं, डेकोरेशन जो केक का होता है। अब मैंने क्रम कोट, अ, किए हुए केक को निकाला और उसके ऊपर मैं रख रही हूँ दूसरा केक। अब यहाँ पे होगा ट्विस्ट, देखिए फ्रेंड्स फंस जाऊँगी मैं यहाँ पे, देख लीजिए केक टूट गया। यही कारण था ना कि मुझे केक का डिज़ाइन चेंज करना पड़ा। अब मैं क्या करूँ, कैसे डिज़ाइन को अब बदलना होगा। अभी तो स्ट्रॉ से मैं काम कर देती हूँ आगे। अगर आप जब भी केक बनाए ना तो स्ट्रॉ ज़रूर डालें ताकि केक जो है ना होल्ड रहता है, गिरता नहीं है। तो तीन स्ट्रॉ मैं यहाँ पे डाल दूँगी, या फिर एक बड़ा सा टूथपिक या दो टूथपिक आप बड़ा वाला डाल दीजिए। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स ये हो गया और इस तरह से मैंने तीन स्ट्रॉ इसमें डाल दी है। अब केक जो है होल्ड रहेगा। और ये मीडियम साइज़ का स्टार नोज़ल लिया है जिसमें वाइट क्रीम मैंने डाली है। अब मैं केक को कवर कर रही हूँ स्टार नोज़ल से। तो पहले वाइट क्रीम से करूँगी फ्रेंड्स, तो इसमें डबल लाइन जाएगी। तो मुझे नहीं लगता है कि मैं, मुझे अपने दोस्तों को पूरा दिखाने की आवश्यकता है। मैं फटाफट इसे डबल लाइन मार देती हूँ, नहीं तो मुझे पता है कि आप तुरंत अभी स्किप करोगे और मेरा जो है <clears throat> ये कम हो जाएगा वीडियो का, जो बोलते हैं ना, क्या रैंकिंग समथिंग समथिंग कि कम देखने से क्या होता है ना कि वीडियो बहुत आगे तक नहीं पहुंचती है, इसलिए। अब यहाँ पे देखो फ्रेंड्स ब्लैक कलर का क्रीम रेडी किया है और सेम स्टार नोज़ल ही है और बस एक लाइनिंग मैं ले गई। और यहाँ रेड कलर का क्रीम मैंने रेडी किया था। ये सब क्रीम जो है ना मैं पहले ही जब केक मैंने क्रम कोट करके फ्रिज में रखा था ना, उस बीच में मैंने ये छोटे-छोटे काम कर लिए थे और घर का भी काम किया था। तो ये सबको मैं रख दूँगी। <clears throat> और पाइपिंग बैग में नहीं डाला था क्योंकि आप पाइपिंग बैग में यदि क्रीम को डाल देंगे ना तो कार्डल होने लगता है, तो सही वर्क नहीं करता है। बस ये इस तरह से पूरा रेड कर दिया। अब येलो क्रीम मैंने डाला। और एक बात, आपको लग रहा होगा कि ये कैसे इतना कलर हुआ है डार्क डार्क, तो टिप्स देती हूँ। पाइपिंग बैग में थोड़ा सा मैंने ड्रॉप डाला था कलर का और अच्छे से उसे रब कर दिया था, इसी की वजह से ये कलर जो है पूरे आपको डार्क डार्क दिख रहे हैं। तो आज का ये दो टिप्स मैंने <laughs> केक में दे दिया। तो जैसा कि मैं अभी भी बोल रही हूँ फ्रेंड्स, यदि आप मेरे चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कीजिए। और इस तरह के वीडियो के लिए, केक आइसिंग के लिए बहुत सारी रेसिपीज़ मैं यहाँ शेयर करती हूँ। अब मैं जितने एलिमेंट बना के रखी थी ना, देखो मैं सेट कर रही हूँ <laughs> जितने मैं छोटे-छोटे एलिमेंट्स बना के रखी थी, तो यहाँ पे नोज़ भी मैंने डाल दिया। अब यहाँ पे मैं टंग डालूँगी।
तो आ, मैं चाहती तो इन सभी को नहीं भी दिखा सकती थी, लेकिन मैं आपको पूरा ट्यूटोरियल देना चाहती थी ताकि आप पूरा जो है ना केक का ट्यूटोरियल ये देख लो। और यहाँ पे मैं नेम लिख दूँगी, जो राउंड वाला डाला ना तो इसमें मैंने जिसका केक था उसका नेम भी लिख दिया और वो मैंने सींग बनाया था तो सींग भी रख दिया। तो फ्रेंड्स केक के लेफ़्ट साइड में जो केक दिख रहा है यही था मेरा ऑर्डर का केक और ये बनाया मैंने केक। तो ज़रूर आप comment box में बताना कि कौन सा केक अच्छा था। बाय बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो।